ipl 2021 की नीलामी समाप्त हो चुकी है और punjab kings की टीम ने इस नीलामी में बड़े और बिग टिकट प्लेयर को खरीदकर अपनी टीम में शामिल किया है। और आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि ipl 2021 के सीजन में हमें punjab kings की टीम की क्या स्ट्रेंथ और वीकनेस रहते हुए दिखने वाली है। तो जानेंगे इस वीडियो में कि punjab kings की टीम की क्या ताकत और क्या कमजोरी रहने वाली है ipl 2021 के सीजन में। तो ओवरऑल ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगी, एंड तक जरूर देखना। और आप भी चाहते हैं कि punjab kings की टीम जीते ipl 2021 का सीजन, तो हमारी इस वीडियो को भी लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आप क्रिकेट से जुड़े हमारी कोई भी वीडियो मिस ना कर पाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। चलिए बात करते हैं स्ट्रेंथ की, क्या ताकत रहने वाली है punjab kings की टीम की ipl 2021 के सीजन में, चलिए जानते हैं। तो पहले ताकत रहेंगी किंग्स इलेवन पंजाब की टीम की वो ओपनर्स। ओपनर्स बहुत बढ़िया है किंग्स इलेवन पंजाब की टीम के पास में। पिछले 3 साल उठाकर देख लिया ipl के तो बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है किंग्स इलेवन पंजाब के ओपनर्स का। फिर वो चाहे क्रिस गेल, केएल राहुल हो या फिर केएल राहुल और मयंक अग्रवाल हो, तीनों ही काफी बढ़िया परफॉर्म कर रहे हैं पिछले 3 साल से किंग्स इलेवन पंजाब की टीम के लिए। तो ये बहुत बढ़िया रणनीति होती है किंग्स इलेवन पंजाब की टीम के ओपनर्स की। और मिडिल ऑर्डर भी है उनके एक स्ट्रेंथ, बहुत बढ़िया काम करता है मिडिल ऑर्डर भी punjab kings का। ipl 2021 के सीजन में भी punjab kings का मिडिल ऑर्डर बहुत मजबूत दिख रहा है। डेविड मलान जुड़ गए इस टीम के साथ। हालांकि डेविड मलान ओपनर है, लेकिन मिडिल ऑर्डर में भी डेविड मलान बैटिंग कर सकते हैं। और क्रिस गेल भी है बहुत बढ़िया बैट्समैन। हमने पिछले सीजन में देखा, ipl 2020 के सीजन में देखा कि क्रिस गेल भी बहुत बढ़िया नंबर 3 पर बैटिंग कर रहे थे, लंबे हिट लगा रहे थे क्रिस गेल भी। तो बहुत बढ़िया मिडिल ऑर्डर दिख रहा है हमें किंग्स इलेवन पंजाब की टीम का ipl 2021 के सीजन के लिए। तो मिडिल ऑर्डर भी एक स्ट्रेंथ बन जाता है किंग्स इलेवन पंजाब की। हालांकि ipl 2020 के सीजन में इतनी स्ट्रेंथ नहीं था, इतना पावरफुल मिडिल ऑर्डर नहीं था किंग्स इलेवन पंजाब की टीम का। मिडिल ऑर्डर क्रिस गेल को छोड़कर कोई रन नहीं बना रहा था, लेकिन डेविड मलान के जुड़ने से हमें काफी मजबूत टीम स्क्वाड दिख रहा है किंग्स इलेवन पंजाब का। और मिडिल ऑर्डर में बहुत जान आ चुकी है किंग्स इलेवन पंजाब के, तो ये भी एक स्ट्रेंथ है किंग्स इलेवन पंजाब की मिडिल ऑर्डर। चलिए बात करते हैं तीसरी स्ट्रेंथ की, क्या ताकत रहने वाली है किंग्स इलेवन पंजाब की। तो तीसरी ताकत है जो हमें किंग्स इलेवन पंजाब को ipl 2021 का सीजन जिताने में मदद करने वाली है, वो ताकत है ऑलराउंडर्स की। ऑलराउंडर्स को इस टीम ने ज़्यादा परचेस किया है इस ऑक्शन में, इस टीम ने अपने ज़्यादा पैसे ऑलराउंडर में इन्वेस्ट किए हैं। चलिए बात करते हैं कौन से ऑलराउंडर्स हमें ipl 2021 के सीजन में punjab kings की ओर से बढ़िया परफॉर्म करते हुए दिखने वाले हैं। इस टीम ने मोइसेस हेनरिक्स को इस ऑक्शन में परचेज किया है। ipl 2019 की नीलामी में भी किंग्स इलेवन पंजाब की टीम ने मोइसेस हेनरिक्स को अपनी टीम में शामिल किया था, लेकिन ये खेल नहीं पाए थे अपनी चोट के चलते। और इस टीम ने यंगस्टर शाहरुख खान पर भी अपने पैसों को इन्वेस्ट किया है। करीब 5.5 करोड़ रुपए शाहरुख खान को ipl 2021 का सीजन kxip की ओर से खेलने के लिए punjab kings की टीम देने वाली है। तो शाहरुख खान भी इस टीम के साथ जुड़े हैं। और मिडिल ऑर्डर में दीपक हुडा भी है इनके पास, तो काफी बढ़िया ऑलराउंडर परफॉर्मेंस दिख रहा है। फिनिशर भी बहुत बढ़िया दिख रहा है किंग्स इलेवन पंजाब की टीम के पास।
तो इससे बहुत बेनिफिट होने वाला है punjab kings की टीम को ipl 2021 के सीजन में इतने सारे ऑलराउंडर्स को ऑक्शन में परचेज करने पर। चलिए अब बात करते हैं बॉलर्स की। बॉलर्स में भी इस टीम की काफ़ी स्ट्रेंथ बढ़ी हुई है। चलिए देखते हैं कि बॉलर्स में कौन कौन है किंग्स इलेवन पंजाब की टीम के पास। तो बॉलर में मोहम्मद शमी है और जे रिचर्डसन जुड़े इस टीम के पास में। जे रिचर्डसन को इस टीम ने काफ़ी एक्सपेंसिव प्राइस में परचेज किया इस ऑक्शन में, करीब 14 करोड़ रुपए दिए जे रिचर्डसन को एक सीजन खेलने के लिए kxip की ओर से। तो जे रिचर्डसन भी काफ़ी बढ़िया बॉलर है। और रेली मेरिडिफ्ट ये नए गेंदबाज को इस टीम ने ऑक्शन में परचेज किया है। बिग बैश लीग में दोनों गेंदबाजों का काफी बढ़िया परफॉर्मेंस रहा था। चलिए अब बात करते हैं punjab kings की वीकनेस के बारे में। तो punjab kings की टीम की बस एक ही वीकनेस है, वह Indian fast bowler. Indian fast bowler तो है इस टीम के पास में, लेकिन अनुभव इतना नहीं है। मोहम्मद शमी अगर खुदा ना खास्ता चोटिल हो जाती है तो इससे बहुत बुरा असर पड़ेगा किंग्स इलेवन पंजाब की टीम पे ipl 2021 के सीजन में। और मोहम्मद शमी के साथ एक चाहिए था एक्सपीरियंस बॉलर, वो भी इंडियन बॉलर। हो सकता है कि ipl 2021 का सीजन इंडिया में हो तो मोहम्मद शमी के साथ एक एक्सपीरियंस बॉलर चलता था। मोहम्मद शमी के साथ में उमेश यादव हो सकते थे। उमेश यादव पर punjab kings की टीम ipl 2021 के सीजन में बीडिंग कर सकती थी, लेकिन नहीं किया है। तो इसलिए वीकनेस है बड़ी किंग्स इलेवन पंजाब की कि इंडियन फास्ट बॉलर वो भी एक्सपीरियंस बॉलर नहीं है किंग्स इलेवन पंजाब की टीम के पास मोहम्मद शमी के अलावा। तो ये थी भाई punjab kings की टीम की ipl 2021 के सीजन में स्ट्रेंथ और वीकनेसेस। वैसे आपको क्या लगता है, आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर जरूर बताना। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को करें लाइक और चैनल को जरूर करें सब्सक्राइब।